Hey everyone welcome back to my channel beauty wise आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही अच्छी होम रेमेडी जिस तरीके से मैंने आपके साथ पहले भी और बहुत अच्छी अच्छी होम रेमेडी शेयर की हैं। सो, अभी मैं आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जिससे आपके फेस पे जो भी पिंपल्स के जो स्पॉट्स हैं दाग धब्बे हैं scars हैं वो आसानी से नहीं जा रहे हैं तो वो बहुत आसानी से चले जाएँगे। क्योंकि ये रेमेडी देखी दिखाई या सुनी सुनाई नहीं है। ये रेमेडी मैंने अपने ऊपर यूज़ की है खुद यूज़ कर रही हूँ मैं। मेरे को वन वीक या टू वीक हो चुका है इस रेमेडी को यूज़ करते करते और जहाँ तक मैंने देखा है मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। पहले मैंने इस रेमेडी पे बिलीव नहीं किया था, जब मैंने पहली बार सुना था तो मैं खुद चौंक गई थी but now I believed on it so मैं आपके साथ भी शेयर करने वाली हूँ। सो, पहले मैं आपके साथ ये शेयर करने वाली हूँ कि आप लोग जो भी अपनी स्किन को लाइटन करने के लिए या अपनी स्किन पे पिंपल्स एक्ने scars को कम करने के लिए कुछ भी जेल क्लीनसोल जेल या समथिंग लाइक that लगाने की कोशिश करते हैं वो बहुत बुरी चीज़ है गाइस आप बिल्कुल अवॉइड कीजिए। आपको इस तरीके से कोई चीज़ अपने फेस पे नहीं लगानी है बिकॉज़ ये भी मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ही है। मेरे जो एक बार पिंपल के स्पॉट्स हो गए थे फेस पे तो मुझे मैरिज थी बहुत जल्दी थोड़े टाइम के अंदर तो मुझे क्या करना था अपने पिंपल्स के जो स्पॉट्स थे उनको कम करना था। उसके लिए मैंने क्या किया Clinsol gel cleansing gel whatever जो भी आपको पता है कितने जेल्स आ गए हैं फॉर पिंपल्स के लिए वो जेल यूज़ करना स्टार्ट कर दिया। और क्या किया मैंने कि जब मुझे लगा कि ये पिंपल को सुखा देता है, पिंपल पे अच्छा काम कर रहा है तो मैंने क्या किया उसको पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया उस क्रीम को। उसकी वजह से मेरा फेस इतना डल हो गया, इतना डार्क हो गया, क्योंकि मुझे पता चला कि ये जो हम जेल अप्लाई करते हैं फेस पे ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है हमारे फेस के लिए। आपको बिल्कुल अप्लाई नहीं करना है गाइस, ना ही आपको कुछ केमिकल्स या कोई अलग चीज़ अपने फेस पे लगानी है। उससे कुछ दिनों के लिए हमारी स्किन बहुत अच्छी हो जाती है, बट जब हम उस चीज़ को लगाना बंद कर देते हैं तो हमारी स्किन बहुत गंदे तरीके से डैमेज हो जाती है। ये मैंने खुद अपने ऊपर भी यूज़ किया है, मैं तभी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। किसी भी चीज़ को अपने फेस पे अप्लाई ना करें, बिल्कुल अप्लाई ना करें, नेचुरल होम रेमेडीज़ अपने फेस पे अप्लाई करें। अब बात आती है मेरी रेमेडी की, जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, वो है हमारा saliva. जी हाँ, हमारा थूक, हमारे मुंह का जो लार होती है वो हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल है, दैट हेल्प्स इन हीलिंग. और हमारे पिंपल को सबसे ज़्यादा ज़रूरत किसकी होती है? हीलिंग की होती है, क्योंकि हमारा saliva जो है हमारे पिंपल को हीलिंग करने में हेल्प करता है। बट आपको क्या करना है, जब आप सुबह सो के उठेंगे आपको ब्रश नहीं करना है, आपको पानी नहीं पीना है, आपको सुबह का पहला saliva जो है अपने पिंपल के ऊपर लगा लेना है। उससे आपका पिंपल तीन या चार दिन में ठीक हो जाएगा। मैंने अपने ऊपर भी ट्राई किया, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ।
साथ ही साथ माना जाता है कि जब पहले के ज़माने में लोगों के पास डॉक्टर्स नहीं होते थे, फैसिलिटीज़ नहीं होती थी, तो वो क्या करते थे, जो वैद्य होते थे या फिर उनको प्रॉपर फैसिलिटीज़ नहीं होती थी प्राचीन लोगों के पास, तो क्या करते थे, जब उन्हें कहीं चोट लग जाती थी तो वो अपना saliva लेके अपने जख्म के ऊपर लगा देते थे, उससे उनका जो जख्म है वो बहुत जल्दी ठीक हो जाता था, तो उनको किसी दवाई की ज़रूरत नहीं होती थी। तो जो हमारा saliva है वो हमारी बॉडी को हीलिंग करने में, हमारी बॉडी में न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने में बहुत हेल्पफुल होता है। तभी हमेशा कहा जाता है कि आपको सुबह खाली पेट क्या पीना है, पानी पीना है और आपको बासी मुंह से पानी पीना है, यानी आपकी जो लार है वो आपके मुंह के अंदर जानी चाहिए। That helps in good digestion also. जो हमारी लार होती है वो डाइजेशन में भी बहुत अच्छी हेल्प करती है। जिनको डाइजेशन की प्रॉब्लम है वो सुबह उठ के गुनगुना पानी पिएं बासी मुंह से, बिल्कुल ब्रश ना करें और पानी पी लें। ठीक है, तो ये थी मेरी आज की रेमेडी। आप प्लीज़ सुबह उठ के आपके पिंपल हुआ है, जहाँ पे भी आपको पिंपल है, कोई भी स्पॉट है, बहुत पुराना स्पॉट है जो नहीं जा रहा है, या आपको स्टिचेस के मार्क्स हैं, जैसे मुझे यहाँ स्टिचेस के मार्क्स थे, मैं इसके ऊपर भी अप्लाई करती हूँ, मेरे चिन पे सेवन स्टिचेस थे, तो ये भी काफ़ी लाइटन हो रहे हैं टाइम के हिसाब से, अभी दो सालें हुई हैं इनको लगे हुए, सो ये भी लाइटन हो रहे हैं धीरे धीरे। तो मैं कोशिश करूँगी मैं भी अपने ऊपर ये रेमेडी डेली अप्लाई करूँ। वैसे तो मैं टू वीक से ही कर रही हूँ, बट मुझे टू वीक में बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। तो गाइज़ प्लीज़ आप इस रेमेडी को ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, आपके पिंपल बिल्कुल निकल जाएंगे, बिल्कुल क्लीन हो जाएंगे, आपका फेस बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। So that's all for today guys. I hope you enjoy the video. Please like and subscribe to my channel.